जिहां नमस्कार दोस्तों आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे उस टॉपिक का नाम है पिरे में पतलापन जिहां प्याज का सिक्स लाइफ में बहुत ही बड़ा योगदान होता है प्याज को सही ढंग से अगर आप इस्तिमाल करते हैं खास करके कच्छा प्याज कि अदृरी होता है कि आप सेवन करें पियाज का कैसे सेवन करना है वो हम आपको बता रहे हैं आधा चमच्छ वाइट प्याज का रस् और आधा चमच शेहद और आधा चमच मिस्री के चुरन को मिला कर सुबह और शाम सेवन करें यह यह मिक्स्चर बिर्या पतन को दूर करने के लिए कफी प्योगी है यानि कि यह मिसर्ण जो बनता है किस चीज का प्याज शहद और मिस्री इसका इस मिस्रण के लिए आपको करना क्या होता है दोस्तों मिक्सचर को आपको सुभर शाम पांच ग्राम के मातरा में यानि कि हाफ हाफ चमच या एक एक चमच भी आप ले सकते हैं जाद से ज्यादा और इसके साथ दूद का सेवन करें दूद पीएं और केले खाएं यह आपके लिए बेहतर लिए गोट लें उसके बाद चने के बरावर छोटी छोटी गोलियां बना ले रोजाना रात को सोने से पहले दो गोलियां दूद के साथ खाएं इससे कि आपके लिंग का आकार जो है वो बड़ा हो जाता है उत्तीजना उसमें भर जाती है वो अतीव तेजित हो जाता है ज का चूरन दो ग्राम छोटी सी इलाइची आपकी सिक्स लाइची को भर पूर आनन से भरी भी बना देगी जी हाँ एक छोटी सी इलाइची जो है वो आपकी सिक्स लाइची को इतना बहतरीन बनाती है जिसका कि आप कलपना नहीं कर सकते हैं जी हाँ आपको करना क्या है इलाइ यह उसको एक ग्राम पांच बादाम और मिश्री 10 ग्राम ले लें बादाम को रात के समय पानी में भीगो कर रख दें सुबह के वक्त इसे पीश कर पास्ता बना लें फिर उसमें आपके जितने भी चूरन बने हुए हैं उस चूरन को मिक्स कर लें और उसे चम्मच में बटर क बढ़ोतरी करता है जिसकी वज़े से अब सेक्स का भरपूर अनंद ले पाते हैं इसके अलावा लहसुन जहां दोस्तों 200 ग्राम लहसुन पीस कर उसमें 60 एमेल शहद मिक्स कर लें मिलाकर एक साप सूतरी सीशी में उसे रख लें हर रोज एक एक चम्मच सुबह शाम लें यह आपके सिक्स पाउर को बढ़ाता है हल्दी बिर्य अधिक पतला होने पर एक चम्मच शहद में एक चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर रोजाना सुबह शाम खाली पेट सेवन करें यानि कि एक चम्मच हल्दी पाउडर एक चम्मच शहद मिक्स करके रोजाना सुबह साम लेने से आपकी बीरे में जो पतलापन है वो खातम हो जाता है आपका बीरे गाढ़ा हो जाता है जिससे की वो बहुत देर तक दिखता है और आप सिक्स का पूरानन ले पाते हैं और आपको ये जो है आपके लिए महत्वपूर्ण होता है धन्यवाद दोस्तों